बड़ी अपडेट जो है नॉर्थ कश्मीर से निकल के सामने आ रही है कि Engineer Rasheed जो है इस वक्त बहुत बड़ी लीड पे हैं। जी, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो है नॉर्थ कश्मीर बारामूला वाली सीट से निकल के सामने आ रही है कि Engineer Abdul Rasheed शेख जो हैं वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं। अभी तक उन्होंने एक लाख अट्ठासी हजार छह सौ अठहत्तर वोट लिए हैं और अट्ठासी हजार सात सौ चौबीस की लीड से हैं। Ex former chief minister Omar Abdullah उनसे अट्ठासी हजार सात सौ चौबीस वोटों से जो है वो पीछे हैं। और वहीं मैं कहूँगा कि इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर है कि उमर अब्दुल्ला इस वक्त दूसरे नंबर पे चल रहे हैं और वहीं सजाद गनी लोन पीपल कॉन्फ्रेंस के सतासठ हजार चार सौ चार वोटों पे हैं। एक बड़ी अपडेट मैं आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूं कि बारामूला वाली सीट पे जो है एक बड़ी अपडेट मैं आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूं। और वहीं आप जानते ही हैं कि अब्दुल रशीद शेख, Engineer Rasheed जिनको कहा जाता है, उनके बेटे ने जो है पिछले बीस दिन काफी ज्यादा कंपेन की, जिसके बाद जो है जेल से ये अपना कॉन्टेस्ट कर रहे थे इलेक्शन। और इनकी जो अभी तक की जो काउंटिंग में जो डिटेल्स आई हैं वो ये बताया जा रहा है कि एक लाख अट्ठासी हजार छह सौ अठहत्तर वोट इनको अभी तक पड़े हैं। उमर अब्दुल्ला को निन्यानवे हजार नौ सौ चुरंजा वोट, जो कि अट्ठासी हजार सात सौ चौबीस वोटों से जो है वो पीछे हैं Engineer Rasheed से। और एक आ, मैं कहूंगा कि एक बहुत बड़ा मार्जिन है, लेकिन अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन अभी तक जो अपडेट पौने एक बजे तक की अपडेट निकल के सामने आ रही है। वहीं सजाद गनी लोन पीपल कॉन्फ्रेंस जो माना जा रहा था कहीं ना कहीं एनसी को टक्कर देंगे, लेकिन अगर मैं अभी की बात करूं तो एनसी को टक्कर देने के लिए जो है Engineer Rasheed सामने आए, जिन्होंने जेल से अपना फॉर्म भरा, उसके बाद वहां से इलेक्शन लड़ना स्टार्ट किया। और वहीं आप देख रहे हैं किस तरीके से जो है आज काफी बड़ी लीड से जो है आगे चल रहे हैं। वहीं मैं बताऊं कि इस वक्त अगर बात करें तो राजौरी पुंछ अनंतनाग सीट पे जो है वो मियां अल्ताफ डेढ़ लाख से ज्यादा की जो है बहुमत से जो है आगे चल रहे हैं। और देखा जाए तो बड़े उलटफेर जो हैं जम्मू कश्मीर में देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि दो एक्स फॉर्मर चीफ मिनिस्टर जो हैं वो कहीं ना कहीं जो है दूसरे नंबर पर, चाहे हम साउथ कश्मीर की बात करें, साउथ की सीट की बात करें जो कि राजौरी पुंछ अनंतनाग सीट है, वो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती वो भी अभी पीछे चल रही हैं। और वही मैं बात करूं अगर नॉर्थ कश्मीर की, तो नॉर्थ कश्मीर में जो है वो उमर अब्दुल्ला जो है वो पीछे चल रहे हैं। एक बड़ी अपडेट मैं आप लोगों के साथ लेकर हाजिर हुआ था। और वहीं मैं बताऊं तो एनसी जो है अभी तक एक तो सेंट्रल कश्मीर और एक आ, मैं आपको बताऊं तो आ, साउथ कश्मीर में जो है वो आ, अभी तक स्ट्रांग नजर आ रही है। ये बड़ी अपडेट्स थी, लेकिन एक बहुत बड़ी सिंपैथी वोटिंग जो है वो Engineer Rasheed के लिए हुई है। जिस तरीके से आपने देखा कि नॉर्थ कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा वोटिंग देखने को मिले और वहीं आज अगर मैं बात करूं, अभी तक बताया ये जा रहा है कि जो Engineer Rasheed हैं उनको जो है अस्सी हज़ार से ज़्यादा की जो है लीड है। आगे की जो भी अपडेट होगी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर साझा करूंगा।